ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी डिलीशियस एकदम ब्रेड पकौड़ा हमारा, जो कि हमने एकदम तवे पे बड़े आसानी ढंग से बनाया है और ना ही इसमें तेल बहुत ज़्यादा है और ना ही इसको खाने से कोई परहेज कर, करेगा। इतना टेस्टी, इतना यम्मी तवा ब्रेड पकौड़ा। और इसमें उन सब्जियों का हमने वेजिटेबल्स का प्रयोग किया है जो बच्चे बिल्कुल नहीं अक्सर खाया करते हैं। तो चलिए देखते हैं ये वीडियो। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं तवा ब्रेड पकौड़ा। तो चलिए देखते हैं तवा ब्रेड पकौड़ा और सैंडविच। तो ये देखिए हमने नॉर्मल ब्रेड ले ली है, जो कि अपने हिसाब से आप ले लें, जितनी आप बनाएं उस हिसाब से। और हमने ये आलू ले लिए हुए हैं तीन, पालक, धनिया और ये हरी मिर्च। मिर्च आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, तीखा या कम तीखा। ये हमने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हुए हैं और ये दो कली लहसुन की ली हुई हैं। और इसमें हमने हाफ इंच अदरक का टुकड़ा लिया हुआ है, एक मीडियम साइज़ का टमाटर। आप इसमें से कुछ भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और देखिए इसमें हमने और भी वेजिटेबल ले लेनी है, जो भी आपको पसंद आए वो भी डाल सकते हैं। तो पहले चलिए बैटर बनाते हैं। तो ये लिया एक कटोरी हमने बेसन, इसका बनाएंगे हम बैटर। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमने इस बड़े बर्तन में डाल दिया है अपना बेसन। और ये एक कटोरी ले लिया है पानी, इसमें हम थोड़ा थोड़ा कर कर ऐड करेंगे और इसका बैटर बनाएंगे। लंग्स फ्री बैटर बनना चाहिए, लंग्स नहीं होने चाहिए। तो ये देख सकते हैं हम ऐसे थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे तो इसमें लंग्स नहीं पड़ेंगे और बैटर भी अच्छा बन जाएगा। आप स्पून की सहायता से बना लीजिए या मिक्सर ले लीजिए, जिससे भी आप बना पाएँ उस तरह से ले लीजिए। तो इस तरह से हम फेंटते हुए अपने बेसन के बैटर को अच्छे से बना लेंगे। तो ये देखिएगा हमारा बेसन का बैटर बनकर तैयार है। अभी इस तरह से है, देखिए हम इसको डाल रहे हैं तो ये मर्ज तो हो रहा है मगर थोड़ा सा दिक्कत रिबन बन रहा है इसका। तो बस इतना ही हमें गाढ़ा चाहिए। तो हाफ एक कटोरी पानी लिया था, हाफ कटोरी पानी बच चुका है, तो उसको रख देंगे साइड में और इसमें हम फ्लेवरफुल मसाले डालेंगे। ये हमने डाली हींग, नमक स्वाद के अनुसार, लाल मिर्च स्वाद के अनुसार, हल्दी पाउडर कलर के लिए, थोड़ा सा कलर अच्छा आ जाएगा इससे। अब ये डालेंगे हम देखिए धनिया पाउडर, ये हमने डाली अजवाइन, क्योंकि अजवाइन वगैरह, अजवाइन और हींग ये सब चीज़ें पेट में फ़ायदा करती हैं, तो ये बेसन में अच्छी रहती हैं। ये हमने डाल दिया है प्याज कट करके रफली चॉप कर लिया है। जो भी मसाले हमने दिखाए थे बस ये सारे के सारे हम इसमें ऐड करेंगे और चॉपर से चॉप कर लेंगे। आप इसमें बंद गोभी है और फूल गोभी और शिमला मिर्च, कई सारी सब्जियां ऐड कर सकते हैं जो भी आप चाहें। तो ये हमने आलू ले लिए हैं जो हमने ग्रेट कर लिए हैं। तो चलिए स्टफिंग बनाते हैं अपना।
और ये देखिए, दो स्पून के करीब हमने डाल दिया है ऑयल। अब इसमें हम डालेंगे जीरा, इसको भून लेंगे अच्छे से। और उसके बाद में हम डालेंगे इसमें अपने वही मसाले जो हमने चॉपर में चॉप करके रखे थे, तो इसको मिक्स करेंगे। और इसमें अब हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक डालने से प्याज जल्दी कुक हो जाता है, तो उसको हम डाल देंगे इसमें। ये देखिए, और इसके साथ हम मसाले ऐड करेंगे, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, और इनको मिक्स करके हम फ्राई कर लेंगे। और अब हम अपने ऐड करेंगे आलू जो हमने कद्दूकस करके रखे थे, ग्रेट करके, पालक, हरी धनिया, ये सारी हम मिक्स करके अच्छे से इसको कुक कर लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे पानी, करीब करीब दो स्पून के करीब, क्योंकि हमको इसका जो बैटर है वो सॉफ्ट चाहिए बिल्कुल, जिससे कि हम अपनी ब्रेड की स्लाइस पर इसको हम बनाएं, लगाएं तो ये अच्छे से स्प्रेड हो जाए, तो इसलिए हमें सॉफ्ट बैटर चाहिए। तो ये देखिए हमारा डाल रहे हैं हम स्वाद अनुसार नमक, क्योंकि जो हमने पहले नमक डाला था वो सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा नमक था प्याज को कुक करने के लिए, तो आप उसी हिसाब से नमक ऐड करें। तो इस ये देखिए इस तरह से हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ये डाल दिया हमने चाट मसाला, गरम मसाला, ये होममेड गरम मसाला है, तो आप अपने हिसाब से डालें मसाले। देखिए इसमें और भी चीज़ें हैं जो डाल सकते हैं, अमचूर पाउडर वगैरह, ज़्यादा खट्टा जिसको पसंद है वो अमचूर पाउडर या फिर लेमन भी ऐड कर सकता है। तो ये देखिए हमारी कुक हो चुकी है, बन चुकी है। तो ये हम अपना बेसन देख लेंगे। तो ये लगभग बेसन रखने से थोड़ा सा थिक हो गया, तो इसमें ज़्यादा नहीं पानी ऐड करेंगे, सिर्फ एक स्पून पानी ऐड करेंगे, जिससे कि थोड़ा सा पतला हो जाए, स्प्रेड करने में आसानी रहे। तो ये देख सकते हैं, इसको फेंट लेंगे अच्छे से। और अब देखिए हमें क्या करना है कि हम लेंगे अपनी ब्रेड की एक स्लाइस। तो जो बैटर हमने बना के रखा हुआ है स्टफिंग आलू की, बस उसको इस पर हम कर देंगे स्प्रेड अच्छे से। देखते रहिएगा गाइस, इसका हम दो तरीके बताएंगे। ये तो हम बता रहे हैं आपको ब्रेड पकौड़ा। तो ये देखिए दूसरी स्लाइस हम इसके ऊपर चिपका देंगे और आगे आप देखते रहेंगे तो हम इसमें सैंडविचेज भी बनाना बताएंगे बहुत अच्छे से, तो देखते रहिए पूरा। तो ये देखिए अब इसके ऊपर हम ये बेसन का बैटर जो है इस तरह से पूरे पे स्प्रेड कर देंगे अच्छे से।
ये देखिए, और अब हमने तवा अपना रख लिया है जिसके ऊपर हमने ऑयल भी लगा दिया था। इस पर ये हम जिधर हमने बेसन लगाया हुआ है उस साइड में हम तवे पर रख देंगे सिकने के लिए। फ्लेम को करेंगे बिल्कुल धीमा। और अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा ब्रेड पकौड़ी हमारे क्रिस्पी बने तो इसमें आप चावल का आटा भी थोड़ा सा मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए, अब ऊपर से भी हम बेसन लगा देंगे इस पर, अच्छे से स्प्रेड करेंगे। और उसके बाद सिकने के बाद ये देखिए साइड से हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और इसको हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए, ये बेसन की वजह से बहुत आसानी से छूट जाता है तवे से। आपका नॉन स्टिक तवा हो या नॉर्मल आयरन का तवा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये देखिए, इसको पलटते हुए हम अच्छे से क्रिस्पी होने तक सेंक लेंगे। तो ये देखिए, दूसरी साइड भी अच्छे से निकल गया है। तो इसको हम अच्छे से सेक लेंगे। ये गाइस खाने में तो इतना टेस्टी लगता है कि आप बटाटा बड़ा, ब्रेड पकौड़ा, सैंडविचेस सब कुछ भूल जाएंगे अगर इस तरह से बना करके आप ब्रेड पकौड़े खाएंगे तो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं अब्जॉर्ब करता है, कम ऑयल में बनकर तैयार होता है, तो इस वजह से ये बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो ये देखिए, दूसरा भी हमने उसी तरह से सेक लिया है। अब ये देखिए, हम दूसरा आपको दिखा रहे हैं जिसमें हमने सिर्फ ब्रेड पर अपना स्प्रेड किया आलू और आलू के ऊपर हमने स्प्रेड कर दिया है बेसन। तो ये हमारा बन रहा है सैंडविच। जिसको सैंडविचेस ज़्यादा पसंद है वो इस तरह से बनाकर खा सकते हैं। एक तरफ स्वाद आएगा ब्रेड पकौड़े का और दूसरी तरफ सैंडविच का स्वाद आएगा। तो ये देखिए, इस तरह से आप जिधर आपने ब्रेड पर लगाया हुआ है बेसन उधर आप लगा देंगे। तो ये देखिए, इस साइड में आपको सैंडविच का फ्लेवर आएगा और जिधर बेसन लगा हुआ है उधर ब्रेड पकौड़े का आएगा। तो ये देख सकते हैं गाइस, इसको भी हम अच्छे से क्रिस्पी सेक लेंगे। फ्लेम को हमेशा धीमी ही रखेंगे। तो इसी तरह से सारे के सारे, ये देखिए सेकंड तरफ भी अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है, दूसरी साइड भी क्रिस्पी हो चुका है। तो ये देखिए, अलग निकाल कर रखेंगे और इसी तरह से हम सारे के सारे सैंडविच सेक करके रख लेंगे। तो देखिए, दूसरा तरीका नहीं आपको उस तरह से लगाना आ रहा तो इस तरह से आप तवे पे अपना बेसन का बैटर डालिए और ब्रेड के ऊपर आलू स्प्रेड करिए, जैसे कि हमने आपको दिखाया है। तो ये देख सकते हैं, इस तरह से आलू स्प्रेड कर लीजिए और इसके ऊपर आप रख दीजिए और ऐसे हल्का सा प्रेस कर दीजिए। देखिए, प्रेस करने पर ये होता है ना कि जो एक्स्ट्रा जो बेसन का बैटर होगा वो सब तरफ से फैल जाएगा, तो वो कुक अच्छे से हो जाएगा। तो थोड़ा सा इसमें यह है कि इवन हो जाता है, इधर उधर से निकल जाता है दबाने पर, उस तरह से ज़्यादा अच्छे से आता है। तो ये देखिए, बनकर हमारे तैयार हैं ब्रेड पकौड़े और सैंडविचेस। तो इनको हम करेंगे सर्व। तो जैसे ब्रेड पकौड़े होते हैं उसी तरह से हम इनको कट करके इन्हें हम करेंगे सर्व। तो ये देख सकते हैं।
गाइस ये नाश्ता अगर आपने बनाकर घर में खिलाया ना तो सारे के सारे खुश हो जाएँगे और ये पूछेंगे कि ये नाश्ता आपने कैसे बनाया। तो इसके अंदर की स्टफिंग देख सकते हैं कितनी अच्छी ग्रीन ग्रीन दिख रही है। तो इसी तरह से हम बनाएँगे। तो आज की ये देखिए सैंडविच सैंडविच को भी हम उसी तरह से कट करेंगे। तो आज की हम, हमारी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़
गाइस ये रेसिपी हमारी पाँच से दस मिनट में बनकर तैयार हो जाती है और सबसे अच्छी बात यह है कि बड़े और बच्चों को सभी को ये रेसिपी हमारी बहुत पसंद आती है, क्योंकि हमारे घर में तो पसंद आती है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें और हमें फिर बताएँ कमेंट में कि आपके घर में ये रेसिपी पसंद आई सबको या नहीं। तो चलिए देखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, subscribe and share. अपने कमेंट ज़रूर हमें बताएँ। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ।